नमस्कार, आप GN bharat देख रहे हैं और आपको हम एक बड़ी खबर से अपडेट कराते हैं कि हेमंत सरकार के मंत्रिमंडल विस्तार के बाद जो है आज विभागों का बंटवारा भी हो गया है। हम आपको बताते चले कि जिन मंत्रियों को जो है विभाग मिले हैं वो भी जो है नाम हम आपको हम आपको बताएंगे एक एक करके। हम आपको बता दें कि जो हेमंत सोरेन है, हेमंत सोरेन को जिस तरह से है मुख्यमंत्री के अलावा जो है कार्मिक विभाग और ऐसे विभाग जो मिले जो अन्य मंत्रियों को नहीं मिले हैं। तो वहीं दूसरी ओर हम बता दें जो राधा कृष्ण किशोर है जो कांग्रेस से जो बनाया गया है, उनको वित्त विभाग, वाणिज्य कर विभाग, योजना एवं विकास विभाग, संसदीय कार्य विभाग दिया गया है। तो वहीं हम बात करें दीपक बिरुआ की, तो राजस्व निबंधन एवं भूमि सुधार विभाग और परिवहन विभाग दिया गया है। और इधर जो हम बात करें चमरा लिंडा की, तो उन्हें अनुसूचित जनजाति विभाग, अनुसूचित जाति एवं पिछड़ा वर्ग कल्याण ये विभाग उन्हें मिला है। और वहीं हम बात करें आरजेडी कोटे से जो मंत्री बने हैं संजय प्रसाद यादव की, तो उन्हें श्रम नियोजन प्रशिक्षण एवं कौशल विभाग दिया गया है। यानी कि संजय प्रसाद यादव को भी आरजी आरजेडी कोटे से उसी तरह का मंत्री बनाया गया जो सत्यानंद भोक्ता को बनाया गया था। और उसके बाद हम चलते हैं रामदास सोरेन। रामदास सोरेन जो है उनको स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग और निबंधन विभाग उनको दिया गया है, यानी कि शिक्षा मंत्री बनाया गया है। इधर हम बात करें इरफान अंसारी की, तो उन्हें स्वास्थ्य चिकित्सा एवं परिवार कल्याण विभाग, खाद्य सार्वजनिक वितरण एवं उपभोक्ता मामले विभाग और आपदा प्रबंधन विभाग, यानी इरफान अंसारी को एक बड़ी बड़ा विभाग मिला है। तो उसी तरह से हम बात करें हफीजुल हसन की, तो जल संसाधन विभाग और अल्पसंख्यक कल्याण विभाग दिया गया है। तो वहीं श्री वहीं दीपिका पांडे सिंह की हम बात करें तो उन्हें ग्रामीण विकास विभाग, ग्रामीण कार्य विभाग, पंचायती राज विभाग, यानी ग्रामीण विकास मंत्री बनाया गया है। वहीं योगेंद्र प्रसाद की बात करें तो उन्हें पेयजल एवं स्वच्छता विभाग, उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग मिला है। और इधर हम बात करें सुदीप कुमार सोनू की, तो उन्हें नगर विकास एवं आवास विभाग, उच्च एवं तकनीकी शिक्षा विभाग, पर्यटन कला संस्कृति खेलकूद एवं युवा कार्य विभाग मिला है। और इधर बात करें शिल्पी नेहा तिर्की की, तो उन्हें एक महत्वपूर्ण विभाग मिला है, वो है कृषि विभाग, यानी कृषि पशुपालन एवं सहकारिता विभाग। इस तरह से जो है हेमंत सरकार के मंत्रिमंडल का विस्तार के बाद जो है आज मंत्रियों के बीच विभागों का बंटवारा हो गया है।
यानी कि जो है जिस तरह से हम ये भी बताते चले कि एक लिस्ट जो है जारी की गई थी कांग्रेस कांग्रेस के द्वारा जो है वो कांग्रेस के द्वारा जो लिस्ट में जो बताया जा रहा था कि कौन-कौन से विधायकों को जो है, मंत्रियों को जो है विभाग मिलेंगे, लेकिन ये कयास लगाए जा रहे थे कि कहीं ना कहीं इसमें कुछ फेरबदल हो सकती है। यानी इस तरह से फेरबदल होके कुछ फेरबदल हुआ है, लेकिन लगभग लगभग वही है। तो यानी हम ये कह सकते हैं कि हेमंत मंत्रिमंडल के विस्तार के बाद आज विभागों का बंटवारा होने से कहीं ना कहीं राज्य के विकास में एक अहम भूमिका निभाने वाले जो मंत्री हैं वो निभा पाएंगे। तो आप देखते रहिए GN bharat और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नमस्कार।
अपने राज्य से जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें।